नमस्कार, मैं आचार्य प्रवीण। आइए जंगल यात्रा में आपका स्वागत है। कॉर्बेट के एक बहुत ही प्रसिद्ध और बढ़िया औषधि से मैं आपको अवगत कराता हूँ, जो हमारे घरों के आसपास ये रहती है। इसको हम चांगेरी बोलते हैं, त्रिपत्रिका भी बोलते हैं और अम्ल पत्रिका भी इसको बोलते हैं, खट्टी मीठी घास भी इसको बोलते हैं। लोग इसको झाड़ घास फूस समझ के इसको फेंक देते हैं, लेकिन बहुत उपयोगी ये चीज़ है। देखिए इसमें ये, इसको बटरफ्लाई भी बोलते हैं क्योंकि बटरफ्लाई के जैसा बिल्कुल है ये, है ना। इसमें ये पुष्प है, किसी किसी में पुष्प आ जाते हैं, बड़ा पौधा है ये, तो इसमें पुष्प आ चुके हैं और इसकी उपयोगिता बहुत सारी है। जब आप इसका सेवन करते हैं तो बहुत खट्टा मीठा और स्वादिष्ट ये लगता है। Ayurveda के दृष्टिकोण से इसके लाभों को हम देखते हैं कि क्या-क्या इसके लाभ हैं। तो आइए हम आ, मिलते हैं अपने चांगेरी से, जिसको हमने आपको बताया कि इसको त्रि त्रिपत्रिका, अम्ल पत्रिका, अम्बूटी और अम्बातू भी अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये त्रिपत्रिका इसलिए इसको बोलते हैं कि इसका जो आकार है वो बिल्कुल तीन भागों में ये है। जैसे ये देखिए, एक दो तीन, ये तीन पत्ते हैं ना, देख पा रहे होंगे आप, एक दो तीन, ये ये तीन पत्ते हैं, तीन अलग-अलग, इसलिए इसको त्रिपत्रिका भी कहते हैं। बहुत लोग तो इसको बटरफ्लाई भी बोलते हैं, तितली भी बोलते हैं, क्योंकि ये तितली का आकार का है और ये खट्टी मीठी घास है, तो काफ़ी लोग घास भी बोलते हैं और खाने में बड़ा स्वादिष्ट लगता है, खट्टा मीठा लगता है। तो आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि इसको बहुत सारे अलग-अलग बीमारियों में हम प्रयोग करते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि इसके छोटे-छोटे ये अभी तो फूल आ रहे हैं, फूल आने के बाद इसमें बीज आते हैं, है ना। अभी ये बड़ा नहीं हुआ है, इसमें बीज भी आएंगे और ये बीज बड़े आसानी से गिर जाते हैं और फिर ये उत्पन्न हो जाते हैं। आप देख रहे होंगे इधर पूरा चारों तरफ ये फैला पड़ा है। किसानों के लिए तो बड़ा ये <laughs> भयंकर चीज़ है, वो फसल को होने नहीं देता है, बढ़ने नहीं देता है। वैसे Ayurveda के दृष्टिकोण में इसका चरक जी ने भी बड़ा वर्णन किया है, तो वैसे प्रयोग में आता है ये। अब इसके कुछ चीज़ों को हम जान लेते हैं कि कैसे कैसे कि इसका प्रयोग क्या है। ये इसका जो रस है थोड़ा सा कसाय है और इसका जो वीर्य है वो उष्ण है, उष्ण वीर्य का है ये। और ये आपका कफ शामक और पित्तवर्धक है और यक, यकृत यानी हमारे लीवर को उत्तेजित करता है, उसको स्टिमुलेट करता है, एक्टिवेट करता है। तो इसकी ये ये पहचान है इस औषधि को। और जब आप इसको खाएंगे तो ये खाने में खट्टा मीठा लगता है ये त्रिपत्रिका। और इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है। तो विटामिन सी आप सब जानते हैं कि हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर देता है। तो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने के लिए भी, देखिए कितना प्यारा फूल है इसका, रोग रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने के लिए भी ये बहुत ही कारगर औषधि है।
आपकी इम्यूनिटी बढ़ा देती है। मुख का दुर्गंध है तो आप इसके दो से तीन पत्ते तोड़ के आप इसके मुख में रखते हैं तो मुख की दुर्गंध को भी यह नष्ट कर देता है। और अगर आप इसे चाहें तो इसे सुखाकर इसका पाउडर भी बना सकते हैं। पाउडर में आप हल्दी है, लौंग हो गया, माजू फल हो गया अगर मिल जाता है तो ये सब मिला के भी आप अगर इसमें रख लें, थोड़ी सी फिटकरी मिला लें तो आपके दांतों की अगर समस्या है, दांत से जुड़ी परेशानी है तो उसमें भी बहुत बढ़िया काम करता है। ये मंजन की तरह से काम करता है। तो इसके पत्तों को सुखा के आप पाउडर भी करके रख सकते हैं। और ये अगर जैसे तलवे में बहुत सारे लोगों को क्या होता है कि तलवे में जलन होती है, तो तलवे में अगर आपको जलन है तो भी आप अगर इसके पत्ते का सेवन करते हैं या शरीर में कहीं भी अगर आपको जलन सी ऐसी महसूस हो रही है तो आप इसके पत्ते की ठंडई बना के ठंडई बना के अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में जो जलन है, जो दाह उत्पन्न हुई है, उसको ये शांत करता है। और मंदाग्नि, अगर आपका digestion metabolism अगर आपका डाउन जा रहा है तो आप अगर आप इसके पत्ते का आठ से दस पत्ते का काढ़ा बनाकर अगर आप सेवन करते हैं तो आपकी मंदाग्नि की जो समस्या है, जो आपका digestion बढ़िया नहीं है, यूडीएफ अनडाइजेस्टेड फूड आपके जो भोजन में आ रहे हैं, उसमें भी बहुत बढ़िया ये काम करता है। तो आपके जठराग्नि को प्रदीप्त कर देता है, मंदाग्नि आपकी जो परेशानी है उसको ठीक कर देता है। और इसके दो से पाँच पत्तों का रस अगर आप इसको सेवन करते हैं तो ये आपके पेचिश, अतिसार, संग्रहणी, इन सब में भी बहुत बढ़िया काम करता है। तो पेट संबंधित जितने भी समस्या हैं उसमें इसका बहुत बढ़िया काम है। gas है, Acidity है, बार बार बन रहा है, अगर आप इसका नित्य एक बार भी अगर सेवन करते हैं तो ये बहुत लाभप्रद है। नहीं तो हम Acidity के लिए कितनी कितनी भयंकर हम दवाइयाँ खाते रहते हैं, वो जल्दी ठीक नहीं होता है। तो आप इस तरीके से इसको प्रयोग में ले सकते हैं। और रक्तस्राव जैसे ब्लीडिंग हो रही हो, माताओं बहनों को पीरियड्स के टाइम पे ब्लीडिंग होने लग जाती है, उसमें भी अगर हम इसके पत्ते का सेवन करते हैं तो ब्लीडिंग बंद हो जाएगा। नक्सीर की अगर समस्या है, नाक से भी ब्लड आ रहे हैं, उसमें भी अगर हम इसके पत्तों का प्रयोग करते हैं, दो से पाँच पत्तों का, तो ये बहुत बढ़िया काम करता है। और ये स्किन के लिए बहुत बढ़िया है। स्किन से जुड़ी अगर आपको समस्या है तो उसमें भी ये आपका बहुत बढ़िया काम करता है स्किन से रिलेटेड परेशानियों में। और इसके पत्ते को उबाल कर अगर मंठे के साथ दे तो पुरानी से पुरानी अगर पेचिश है वो वो भी ठीक हो जाती है। और रक्तस्राव को मैंने आपको बताया कि रक्तस्राव में कैसे लाभ देता है। और फोड़े फुंसियाँ अगर हो जाती हैं, अगर आपको फोड़े फुंसियाँ हुई है तो इसके ये जो पत्ते हैं, ये पत्तों की चटनी बना लीजिए, लुगदी बना लीजिए। लुगदी बना के जितना बड़ा घाव है उसके हिसाब से लुगदी बना के अगर वहाँ पर लगाते हैं तो फोड़े फुंसी घाव में भी इसका बहुत बढ़िया काम होता है। उदरशूल, उदरशूल की समस्या में आप इसके पत्ते का, जैसे मैंने बताया, क्वाथ बना लीजिए, आठ से दस बारह पत्ते ले लीजिए, क्वाथ बना के और उसमें भुनी हींग और मुरब्बा मिला के अगर आप सेवन करते हैं तो उसमें भी बहुत बढ़िया लाभ करता है ये। और स्किन का जो बताया आपको, घाव का बताया, मस्से में इसका बहुत बढ़िया प्रयोग है। मैंने मस्से में इसका प्रयोग किया है। जो मस्से आ जाते हैं ना, अगर उसमें आप प्रयोग करेंगे थोड़ा समय लेता है लेकिन लाभ देता है ये। मस्से में इसके पत्ते को क्या करना है, इसके पत्ते का रस निकाल लीजिए, हल्का सा थोड़ा सा इसमें पानी मिला लीजिए और देसी गाय का घी, देसी गाय का घी अगर आपको मिल जाता है तो इसके साथ मिला के पेस्ट बना के अगर आप इसको मस्से पे लगाते हैं तो ये मस्से को भी, बढ़ते हुए मस्से को ख़त्म कर देता है। और ये दांत दर्द में आपको बताया कि दांत दर्द में इसको क्या करना है, इसका काढ़ा बना लीजिए, थोड़ा सा फिटकरी मिला लीजिए और इसको पूरे मुख में घुमाते रहिए तो आपको दांत दर्द की समस्या में भी जल्दी शीघ्र छुटकारा आपको मिल जाएगा। और इसके पत्ते के रस, इसके पत्ते का जो रस है उसका रस निकाल लीजिए। इसके रस को आप जब निकालेंगे ना तो रस आपको पता नहीं चलेगा कि कुछ ऐसा ज़्यादा गाढ़ा है। और इसके पत्ते का रस चेहरे पे लगाएं तो चेहरे पे लगाने से चेहरे में बड़ी सुंदरता आती है। झुर्रियाँ जो है अगर आ गई है किसी तरीके की, या आपको कोई दाना है, पिंपल से, उसमें बढ़िया काम करेगा। पत्ते की अगर चटनी बना के लगाएं तो वो भी बेहतर है, नहीं है तो इसका रस भी लगाएं तो भी आपके चेहरे पे जो झुर्रियाँ आ रही हैं, जो चेहरा पे दाने पिंपल्स आ गए हैं, आप देखेंगे हफ्ता से दस दिन के अंदर, सात से दस दिन के अंदर आपके पिंपल्स में बहुत बढ़िया काम करता है। और पैरिया, अगर जिसको दांत से ब्लीडिंग आ रही है, पैरिया है, अगर इसके पत्तों का काढ़ा बना के कुल्ला करे और सेवन भी करे तो दांत से आने वाली पैरिया बिल्कुल शीघ्र ख़त्म हो जाती है। और इसका एक और उपयोगिता बताता हूँ, सूजन अगर कहीं पे आ गया, स्वेलिंग हो, दर्द हो वहाँ पे, तो आप इसके पत्ते की चटनी बना के, लुगदी बना के अगर आप वहाँ पे लगाते हैं तो शीघ्र अतिशीघ्र आपको उसमें भी बहुत बढ़िया लाभ देता है। ये देखिए इसके छोटे-छोटे अभी ये विकसित हो रहे हैं, ये बड़ा रूप है इसका थोड़ा सा, ये छोटा सा है अभी, ये अभी धीरे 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 ये बड़ा होगा। ये भी छोटे-छोटे आप देख रहे होंगे इसके पत्ते हैं, तो आप इसको ले सकते हैं। लीवर के लिए मैं बताया कि लीवर के लिए बहुत बढ़िया है। सिर दर्द में अगर आप इसके अरंडी के तेल में इसके पत्ते का रस मिला के और अपने फोरहेड पे अगर मालिश करते हैं तो आपके सिर के दर्द में, सिर शूल में आपको बहुत बढ़िया लाभ देता है। या इसके समभाग प्याज के रस में भी अगर मिला के अगर आप सिर पे लेपन करते हैं तो भी आपको सिर दर्द में बहुत बढ़िया काम करता है। अब जैसे इसका अगर घरों में गमले में भी आप लगा सकते हैं, इसके बीज बड़े आसानी से मिल जाते हैं। हाँ, थोड़ा सा धूप में रखना होता है, देख रेख है, थोड़ा सी खाद पानी आपको देना पड़ेगा। पालक के सब्जी में भी अगर आप डाल के इसके बनाते हैं सब्जी बड़ा टेस्टी बनता है। चटनी बना के ले सकते हैं, सलाद में डाल के इसको आप सेवन कर सकते हैं। और ये आपके हानिकारक जो सेल्स हैं उनको नहीं बढ़ने देगा और ये एक तरीके से बहुत बढ़िया बन हमारी इम्यूनिटी को ये कर देता है। ये पत्ता देखिए कितना प्यारा है ये, और इस तरीके से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। कील मुहासे के लिए मैंने बताया है। और इसके पत्तों को सुखा के, छाँव में सुखा के, धूप में नहीं, छाँव में सुखा के आप इसके पत्ते का पाउडर भी अगर बना लिए और उसके बाद भी अगर आप सेवन करेंगे तो उतना ही लाभप्रद है ये। तो आज हम सब देखें चांगेरी के लाभ।
धन्यवाद। तो हमने देखा चांगेरी से होने वाले औषधीय लाभ। और भी वीडियोस को देखने के लिए और भी औषधियों को जानने के लिए, जंगल यात्रा में अलग-अलग ही यहाँ के दृश्य को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप हमारी उत्साहवर्धन करिए और भी हम आपको चीज़ों को दिखाते रहेंगे और भी दर्शन कराते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु।